वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज में। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि अब जो है हम अच्छे से अपनी पढ़ाई की गति को बढ़ा रहे हैं, तो उसमें मैंने आपसे बोला था कि एक क्लास आपकी डेली हिंदी की रहेगी, एक क्लास आपकी प्रीवियस ईयर की रहेगी और एक क्लास आपकी डे बाय सीरीज चलाएंगे हम, जो इंपॉर्टेंट जीएस का रिवीजन होगा। तो हिंदी में जो है अब तक जो है हम पाँच पाँच छः छः मिनट की क्लास ले रहे थे, अब हम उसको बढ़ाएंगे क्योंकि सिलेबस हमें टाइम से कवर करना है विद रिवीजन। तो बिल्कुल आप लोग भी अब अब कमर कस लीजिए, पेपर आने वाला है। तो चलिए जल्दी से शुरू करते हैं। देखो देखिए भाई, <clears throat> प्रहसन तक हमने देख लिया था, अब इसके आगे बढ़ेंगे। प्रकृति से उद्भूत या प्रकृति में होने वाला कहलाता है साथियों प्राकृतिक, जो नेचर से जुड़ा हुआ हो। किसी भी टूटी फूटी वस्तु का फिर से निर्माण कहलाता है पुनर्निर्माण। इसकी वर्तनी देख लेना भाई। जिसकी कामना पूरी हो गई हो उसे कहते हैं पूर्ण काम, या फिर इसके लिए एक शब्द आप्त काम भी इस्तेमाल होता है, आप्त काम। ठीक है, ध्यान रखना। चलिए आगे बढ़ते हैं। किसी प्रश्न पत्र के लिए निर्धारित कुल अंक कहलाते हैं पूर्णांक, ये तो सबको पता ही है, सब जानते हैं भाई, तैयारी कर रहे हैं। जो अपने पैरों से चल रहा हो उसे कहते हैं पैदल। दिन का पहला भाग सवेरे से दोपहर तक, इसे कहा जाता है पूर्वाहन, यानी दोपहर के पूर्व का समय पूर्वाहन, दोपहर का समय मध्याह्न और दोपहर के बाद का समय अपराह्न। ध्यान रखना इन तीनों चारों को। पुत्र का पुत्र कहलाता है पौत्र, पुत्र की पुत्री कहलाती है पौत्री। प्रकाश में लाए जाने योग्य कहलाता है प्रकाश्य। जिसका प्रचार हुआ या किया गया हो उसे कहते हैं प्रचारित। जिसकी प्रताड़ना की गई हो उसे कहते हैं प्रताड़ित। किसी स्थल से परिवर्तित होकर आई हुई ध्वनि कहलाती है प्रतिध्वनि। दूसरे या विरोधी पक्ष में रहने वाला या प्रतिकूल पक्ष का कहलाता है प्रतिपक्षी। जिसके चित्त में पाप करने की भावना होती है उसे कहते हैं पाप चेता। ठीक है, परलोक से जो संबंधित होता है उसे कहते हैं पारलौकिक। अगला देखिए, जीविकापार्जन, जीविकोपार्जन हेतु आटा या अन्न पीसने वाली स्त्री कहलाती है पिसनहारी। दूसरों का उपकार या भला करने वाला कहलाता है परोपकारी। दूसरों को उपदेश देने वाला कहलाता है पर उपदेशक या परोपदेशक। पांचाल देश की राजकुमारी कहलाती हैं पांचाली, और मैं आपको बता दूं पांचाली पर्यायवाची है द्रौपदी का। बहुत सारे लोग ऐसा सोचते हैं, उन्हें ऐसा लगता है कि द्रौपदी को पांचाली इसलिए कहा जाता है क्योंकि उनके पांच पति थे, लेकिन ये सही जानकारी नहीं है। मैं आपको बता दूं कि द्रौपदी को पांचाली इसलिए कहते हैं क्योंकि ये पांचाल देश की राजकुमारी थी। पांचाल देश कहाँ पड़ता है? तो अगर आपने प्राचीन भारत पढ़ा है तो वहाँ पर आपने देखा होगा प्राचीन भारत में सोलह महाजनपद आते हैं, उनमें एक महाजनपद आता है काम्पिल्य।
ठीक है, काम लिख देता हूँ, काम्पिल्य का, मतलब ये महाजनपद तो नहीं था, ये बेसिकली जो है एक राजधानी थी काम्पिल्य। और इसी काम्पिल्य जनपद में जो पांचाल देश है या जो पांचाल महाजनपद था उसकी राजधानी थी काम्पिल्य। और चूँकि पांचाल देश की राजकुमारी थी द्रौपदी, इसीलिए इन्हें कहा गया पांचाली। ठीक है, हमारे कासगंज के पास ही एक जगह पड़ती है कंपिल, वहाँ पर जो है गुरु द्रोण का आश्रम भी है और वही जगह जो है पांचाल के नाम से जानी जाती थी। ठीक है, या इसको आप अगर सोलह महाजनपदों में देखोगे तो आपको एक क्षेत्र दिखाई देगा अहिछत्र, उसी की बात हम लोग यहाँ पर कर रहे हैं। चलिए, पिता का पिता कहलाता है पितामह, पिता के पिता का पिता प्रति, ये है प्रतितामह। ठीक है, यानी पिता के पिता का पिता, यानी हमारे पिताजी, फिर उनके पिताजी और फिर उनके भी पिताजी, यानी दादाजी के भी पिताजी की बात हो रही है यहाँ पे। अगला देखिए, पुस्तक या लेखक की हस्तलिखित प्रति कहलाती है पांडुलिपि। पखवाड़े में या पंद्रह दिन में एक बार होने वाला कहलाता है पाक्षिक। आगे देखो, पचाने की क्रिया वाला कहलाता है पाचक। किसी स्त्री को पत्नी रूप में ग्रहण करने के साथ उसका हाथ पकड़ना, ये व्यवस्था कहलाती है पाणि ग्रहण। तो हम लोग इसे बोलते हैं पाणि ग्रहण संस्कार। जब किसी शादी होती है बेसिकली तो हाथ ही तो थाम रहे हैं आप उसका, तो इसी को बोलते हैं पाणि ग्रहण संस्कार। मास के किसी पक्ष की पहली तिथि कहलाती है प्रथमा, पांचवी तिथि कहलाती है पंचमी, और मास की तीसवीं तिथि या शुक्ल पक्ष की पंद्रहवीं तिथि कहलाती है पूर्णिमा। प्राण की रक्षा करने वाला कहलाता है प्राणद। गांव की वह सभा जिसमें पंच लोग झगड़ों को निपटाते हैं उसे कहते हैं पंचायत। जो पढ़ने में रोचक लगे या पढ़ने योग्य हो उसे कहते हैं पठनीय या पाठ्य। अगुआ बनकर मार्ग दिखाने वाला कहलाता है पथ प्रदर्शक। जो पदों अर्थात काव्य के रूप में हो उसे कहते हैं पद्य। जिसकी परीक्षा ली जा चुकी हो उसे कहते हैं परीक्षित। राजा परीक्षित का नाम आप लोगों ने सुना होगा। बहुत अधिक बकवास करने वाला व्यक्ति कहलाता है प्रगल्भ, और जो बहुत ज़्यादा बकवास ना करे उसे कहते हैं अप्रगल्भ। प्रिय बोलने वाली स्थिति कहलाती है प्रियम वदा। ठीक है, जो प्रिय बोलता है उसको कहते हैं प्रियवादी। पानी में डूबकर जो नाव चलती है उसे कहते हैं पनडुब्बी। पर पुरुष या दूसरे पुरुष से प्रेम करने वाली स्त्री कहलाती है परकिया, यानी ऐसी स्त्री जो किसी अपने पति के अलावा किसी से प्रेम करती है, और ऐसी पति जो अपने पति से प्रेम करती है उसे कहते हैं स्वकीया। अपने पति से प्रेम करे स्वकीया, किसी बाहर वाले आदमी से प्रेम करे तो परकिया।
जो दूसरों के अधीन हो उसे कहते हैं पराधीन। ठीक, दूध, दही, घृत, शर्करा और मधु से बना वह पदार्थ जो जो देवताओं के स्नान के लिए बनाया जाता है उसे कहते हैं पंचामृत। ठीक है, आ, आपने जो है कथा वगैरह में इसका सेवन जरूर किया होगा। जो दूसरे के आश्रय रहता हो उसे कहते हैं पराश्रयी या पराश्रित। जिसने किसी विषय को पार कर लिया हो उसे कहते हैं पारंगत। जिसको लोग जानते हैं उसे कहते हैं परिचित। स्त्री जिसने जिसे पति ने छोड़ दिया हो, यानी एक ऐसी महिला जिसके पति ने उसको छोड़ दिया हो उसे कहते हैं परित्यक्ता। ठीक है, हाँ। पूर्ण रूप से पका या पचा हुआ कहलाता है परिपक्व। वह शासन प्रणाली जिसमें जनसाधारण का शासन हो उसे कहते हैं प्रजातंत्र। आगे बढ़ते हैं। वह जिससे प्रेम किया जाए उसे कहते हैं प्रेम पात्र। जो पहरा देने वाला हो उसे कहते हैं प्रहरी। पति परायण स्त्री अपने पति के प्रति अनुराग रखने वाली स्त्री कहलाती है पतिव्रता। मांसपेशियों का शिथिल हो जाना कहलाता है पक्षाघात या फिर सामान्य भाषा में लकवा। अपने पद से हटा हटाया हुआ उसे कहा जाता है पदच्युत। जो दूसरों का जो दूसरों का भला चाहता हो उसे कहते हैं परार्थी। वह स्त्री जिसका पति विदेश गया हो उसे कहते हैं प्रोषित पतिका। वह नायिका जिसका पति विदेश जाने को हो उसे कहते हैं प्रवत्य पतिका। भली भांति पोषित या पका हुआ कहलाता है परिपुष्ट। जो तोला या मापा जा सके उसे कहते हैं परिमेय। जो आंखों से परे हो उसे कहते हैं परोक्ष या अप्रत्यक्ष। शीघ्र आग पकड़ने वाला कहलाता है प्रज्वलनशील या ज्वलनशील भी कह देते हैं नॉर्मल। पर्वत की ऊंचाई आदि का पता लगाने वाला जो दल होता है उसे कहते हैं पर्वतारोही दल। ऐसा वाक्य या पद्य जिसका उत्तर खोजना पड़े उसे कहते हैं पहेली, या इसका जो तत्सम शब्द है वो है प्रहेलिका। आगे देखिए, जो दूसरों के सहारे जीवित रहे उसे कहते हैं परोजीवी, परोपजीवी या फिर परजीवी या फिर परान्नजीवी। एक मतवादी जिसमें जीवन की सच्चाई और कठिनाइयों से भागने की प्रवृत्ति हो उसे कहते हैं पलायनवाद। जो लौट कर आता है उसे कहते हैं प्रत्यावर्ती। जिस पर मुकदमा चल रहा हो या दायर मुकदमे का प्रतिवाद बचाव जो करता है उसे कहते हैं प्रतिवादी। वादी जो मुकदमा करता है, प्रतिवादी जिस पर मुकदमा किया गया है वो। ग्रंथ के वे बचे हुए अंश जो प्राय अंत में जोड़े जाते हैं उसे कहते हैं परिशिष्ट। पत्थर के समान हृदय हो जिसका उसे कहते हैं पाषाण हृदय। पर्वत की कन्या कहलाती है पार्वती। पैर से पीने वाला कहलाता है पादप।
जो पर्दे के भीतर रहे उसे कहते हैं पर्दानशी या फिर शीन। प्रतिकार की भावना कहलाती है प्रतिचिकीर्षा। प्रतिचिकीर्षा। जो शुद्ध किया जा चुका हो उसे कहते हैं परिमार्जित। ऐसी वस्तु जो किसी, ऐसी वस्तु जो किसी से पाने योग्य हो उसे कहते हैं प्राप्तव्य। जमानत करने वाला कहलाता है प्रतिभू। वापस बुलाया हुआ कहलाता है प्रत्याहूत। बिना अधिकार पराई वस्तु काम में लेने वाला कहलाता है परिभोक्ता। पराई वस्तु को काम में लोगे तो परिभोक्ता, अपनी वस्तु को काम में लोगे या अपनी ही वस्तु को तो उसे कहेंगे उपभोक्ता। चारों ओर से घिरा हुआ कहलाता है परिवेष्टित। निराश या पराभूत किया हुआ कहलाता है प्रतिहत। कुत्ते का बच्चा कहलाता है साथियों पिल्ला। किसी प्रतियोगिता में विजेताओं को दिए जाने वाला उपहार कहलाता है पारितोषिक। किसी कार्य के लिए दिए जाने वाला धन कहलाता है पारिश्रमिक। जो देश विशेष, जो देश विदेश का भ्रमण करता हो उसे कहते हैं पर्यटक। किसी आरोप के उत्तर में दिए जाने वाला आरोप उसे कहते हैं प्रत्यारोप। आपने सुना होगा आरोप प्रत्यारोप चल रहा है। समान रूप से आगे बढ़ने की चेष्टा कहलाती है प्रतिस्पर्धा। जो प्रणाम करने योग्य हो उसे कहते हैं प्रणम्य, प्रणम्य, ठीक है। जो दूसरों का भला चाहता हो उसे कहते हैं परार्थी। किसी विषय में दक्षता प्राप्त करने वाला कहलाता है पारंगत। जो प्रमाण से सिद्ध हो सके उसे कहते हैं प्रमेय। रात्रि का प्रथम पहर या रात्रि के पूर्व भाग का समय कहलाता है प्रदोष। दूसरों के आश्रय में रहने वाला कहलाता है पराश्रयी। जो दूसरों के अधीन हो उसे कहते हैं पराधीन। प्रयत्न करना जिसका स्वभाव हो उसे कहते हैं प्रयत्नशील। फूलों की रज कहलाती है पराग। जो पिया जा सके या जो पीने योग्य हो उसे कहते हैं पेय। जो दूसरों के अधीन हो उसे कहते हैं परतंत्र। पृथ्वी से संबंधित या जो मिट्टी का बना हुआ होता है उसे कहते हैं पार्थिव। <clears throat> जो पुरुषार्थ के अनुरूप हो उसे कहा जाता है पौरुषेय। जो सुख दुख से परे होता है उसे कहते हैं परमहंस। जो प्रशंसा के योग्य हो उसे कहते हैं प्रशंसनीय। जो देखने में प्रिय लगे उसे कहते हैं प्रियदर्शी। जो पद का लालची हो उसे कहते हैं पद लोलुप। और जिसकी पूजा की जा सके उसे कहते हैं साथियों पूजनीय। ठीक है, एक लास्ट और देख लो, फिर आगे चर्चा करेंगे अगली क्लास में। छत में टांगने का शीशा या कमल का कमल या गिलास जिसमें मोमबत्तियां जलती हैं उसे कहा जाता है फानूस।
तो ये हुआ आज का हमारा वीडियो। अब जो है थोड़ा वीडियो की लेंथ अब जो है बढ़ना शुरू हो जाएगी क्योंकि पेपर नज़दीक है और हमें इस टॉपिक को पूरा का पूरा पढ़ के रिवीजन भी करना है। तो थोड़ा सा मेहनत अब हम करेंगे और थोड़ा सा मेहनत आपको भी अब करनी पड़ेगी। तो बिल्कुल अच्छे से तैयारी करते रहिए, मेहनत करते रहिए। कोई डाउट हो तो कमेंट के माध्यम से पूछिए साथियों। मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।